हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज रसायन विज्ञान का ये हमारा ईंधन का चैप्टर है, जिसे फ्यूल कहते हैं। ये ईंधन का चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं। और दोस्तों, अगर अभी तक हमारा चैनल आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है India chem and fun. दोस्तों, हमारे चैनल का नाम है India chem and fun. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले पढ़ते हैं हम फ्यूल, ईंधन। ईंधन होता क्या है? वह पदार्थ जो हवा में जलकर, ऐसा पदार्थ जो हवा में जलकर बगैर अनावश्यक उत्पाद के, मतलब कोई ऐसा रेसिड्यू वगैरह नहीं बने, ऐसा फॉर्म में आके वो उष्मा उत्पन्न करता है, उसे क्या ईंधन कहते हैं। ईंधन ऐसा पदार्थ होता है जो हवा में जलकर बगैर अनावश्यक पदार्थ उत्पन्न की करता है, जिसे ईंधन कहते हैं। अच्छे ईंधन के गुण क्या होते हैं? कई टाइप के ईंधन होते हैं अलग-अलग कैटेगरी के, और सभी ईंधन को अलग-अलग टाइप से बांटा गया है, जिसमें अच्छे ईंधन के गुण क्या हैं, अच्छे ईंधन की प्रॉपर्टी क्या है, उसके बारे में हम जान लेते हैं। अच्छे ईंधन की प्रॉपर्टी क्या होती है। अच्छा ईंधन सस्ता एवं आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। अच्छा ईंधन सस्ता और उसके साथ-साथ आसानी से उपलब्ध हो सके। उसका उष्मीय मान यानी कि कैलोरी जो वैल्यू होती है, वो कैलोरीफिक वैल्यू जो होती है वो बहुत ही उच्च होना चाहिए, एकदम हाई होना चाहिए। जलने के बाद अवशिष्ट पदार्थ नहीं बचना चाहिए, यानी कि जैसे लकड़ी को जलाते हैं राख बचती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जलने के बाद या जलने के दौरान कोई हानिकारक पदार्थ नहीं उत्पन्न होना चाहिए, यानी कि जलाया जाए या फिर जलने के बाद में कोई हानिकारक पदार्थ उत्पन्न नहीं होना चाहिए। उसका जमाव और परिवहन आसान होना चाहिए। उसका जलना नियंत्रित होना चाहिए। उसका प्रज्वलन ताप यानी कि इग्निशन टेम्परेचर जो होता है वो निम्न होना चाहिए। ये सभी अच्छे ईंधन के गुण हैं। और ईंधन का उष्मीय मान यानी कि कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल, ये क्या होती है? जैसा कि एक हमने बीच में पढ़ा है कि कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, उसको हम जान लेते हैं। उष्मा की वह मात्रा, यानी कि उष्मा की वह मात्रा जो उस ईंधन के एक ग्राम, एक ग्राम को वायु या ऑक्सीजन, वायु में अथवा ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के लिए, यानी कि पूरी तरह से जलाने के, के पश्चात जो है प्राप्त होती है, उसे क्या कहते हैं? ईंधन का उष्मीय मान कहते हैं। यानी कि एक ग्राम समझ लो कि ये लकड़ी है, इसको हवे में, एक ग्राम लकड़ी है, इसको अगर हवे में हम जलाते हैं, जलाने के बाद जितना हमें एनर्जी मिलती है, जितना प्राप्त होती है ऊर्जा, वही जो है कैलोरीफिक वैल्यू यानी कि ईंधन का उष्मीय मान कहते हैं।
हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है। हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, लेकिन सुरक्षित भंडारण की सुविधा नहीं होने के कारण आमतौर पर इसका उपयोग नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? सुरक्षित भंडारण नहीं होने के कारण आमतौर पर इसका उपयोग नहीं किया जाता है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। हाइड्रोजन का भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। इसके बाद अगली टॉपिक है अपस्फोटन, जिसे नॉकिंग कहते हैं, और दूसरी है ऑक्टेन संख्या, जिसे ऑक्टेन नंबर कहते हैं। ऑक्टेन नंबर और अपस्फोटन क्या होता है? कुछ ईंधन ऐसे होते हैं जिनका वायु मिश्रण का ईंधनों के सिलेंडरों में ज्वलन समय से पहले हो जाता है, जिससे उष्मा पूर्णतया कार्य में परिवर्तित न होकर, कार्य में परिवर्तित न होकर या कार्य में परिवर्तित न होकर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है। यही धात्विक ध्वनि जो है वो क्या अपस्फोटन कहलाती है। कहने का मतलब क्या हुआ कि सम, अगर कोई ईंधन है जो किसी इंजन को चलाना है तो ईंधन पहले ही ज्वल ज्वलित हो जाता है और उसका काम चालू कर देता है अपना, लेकिन वास्तव में जो इंजन है वो काम नहीं करता है, वो नहीं चलता है, बस वो आवाज़ करने में ही पूरा उसकी एनर्जी नष्ट हो जाती है। और यही आवाज़ करने की जो एनर्जी है, जो नष्ट होती है एनर्जी, इसी को जो है वो अपस्फोटन कहते हैं। ऐसे ईंधन जिनका अपस्फोटन अधिक होता है उपयोग के लिए उचित नहीं होते हैं। अरे भाई, जिसका जो अधिक आवाज़ करेंगे, कार्य कुछ नहीं करेंगे, तो उनका उपयोग हम क्यों करेंगे? उसका उपयोग हम नहीं करेंगे, इसलिए वो उचित नहीं है। और अपस्फोटन कम करने के लिए ऐसे ईंधनों में अपस्फोट रोधी यौगिक मिला दिए जाते हैं। और एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है अपस्फोट रोधी यौगिक का, जिसका नाम है टेट्राएथाइल लेड, जिसे टी ई एल कहते हैं। अपस्फोटन को ऑक्टेन नंबर के द्वारा व्यक्त किया जाता है। ऑक्टेन नंबर के द्वारा व्यक्त किया जाता है। अपस्फोटन को ऑक्टेन नंबर के द्वारा व्यक्त किया जाता है। ऐसा ईंधन, अब ऑक्टेन नंबर जानते हैं, ऑक्टेन नंबर क्या होता है? ऐसा ईंधन जिनकी ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है, यानी कि ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है उसे अपस्फोटन, सॉरी, उसका अपस्फोटन जो है उतना ही कम होता है। यानी कि जिसकी ऑक्टेन संख्या जितनी ही अधिक होती है उसका अपस्फोटन उतनी ही कम होता है तथा वह उतना ही उत्तम ईंधन माना जाता है। अब ईंधन के बारे में पढ़ लेते हैं। ईंधन का वर्गीकरण है, ईंधन को कितने प्रकार से बांटा जाता है। तो ऐसे भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन को तीन भागों में बांटा जाता है, जो इस तरह से है। एक तो है ठोस ईंधन, जिसमें लकड़ी, कोयला, चारकोल कोक आते हैं। एक है द्रव ईंधन, जिसमें petrol, spirit, diesel, ether, kerosene, alcohol आते हैं। एक है गैस ईंधन, जिसे प्राकृतिक गैस, coal gas, प्रोड्यूसर गैस और गोबर गैस लिए है। सबसे पहले हम ठोस के बारे में पढ़ते हैं कि ठोस ईंधन क्या होता है। ठोस ईंधन में कोयला है, कोयले के बारे में पढ़ लेते हैं। कार्बन के आधार पर कोयला चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक पीट कोयला। पीट कोयले में कार्बन 50 परसेंट से लेकर कार्बन 60 परसेंट तक होती है और यह जलाने में राख एवं धुआं निकालता है। यह सबसे निम्न कोटि का कोयला है। पीट को पीट कोयला कैसा है? सबसे निम्न कोटि का कोयला है। इसके बाद है लिग्नाइट कोयला। लिग्नाइट कोयला कैसा होता है? इसमें कार्बन पैंसठ परसेंट से लेकर सत्तर परसेंट तक होता है। इसमें कार्बन कितना होता है? पैंसठ परसेंट से लेकर सत्तर परसेंट तक होता है और इसका रंग जो है वो भूरा होता है। इसका रंग कैसा होता है? लिग्नाइट कोयले का रंग भूरा होता है। इसमें जल वाष्प की अधिक मात्रा अवशोषित करने की क्षमता होती है। इसे लिग्नाइट कोयला कहते हैं। इसके बाद है वीटू वीनस कोयला। वीटू वीनस कोयला क्या होता है? वीटू वीनस कोयले में कार्बन जो है सत्तर परसेंट से लेके पचासी परसेंट तक होती है और ये बहुत ही मुलायम कोयला होता है और इस कोयले का उपयोग घरेलू कार्यों में किया जाता है। इसके बाद है एंथ्रासाइट कोयला, जो कि सबसे उच्च कोटि का कोयला माना जाता है। इसमें कार्बन पचासी परसेंट से ऊपर होता है, पचासी परसेंट प्लस लिखा हूँ, पचासी परसेंट से ऊपर होता है। यह कोयले की सबसे उत्तम वैरायटी होती है। ये कैसी कोयली है? सबसे उत्तम कोटि का कोयला होता है। तो दोस्तों कैसी रही मेरी वीडियो? दोस्तों वीडियो अच्छा लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और अपने जो दोस्त हैं उनको भी अगर ऐसे वीडियो की रिक्वायरमेंट होगी तो उनको भी ज़रूर सेंड करो। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।